जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों यहां पे हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन टी ट्वेंटी ब्लास्ट के जो आज मुकाबले खेले जाएंगे GLO vs KET के बीच में, उसमें हमारी क्या फैंटेसी की टीम होगी उसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे। फिर हम बात करेंगे अपनी स्मॉल लीग, मिनी जीएल और जीएल की टीम को लेके। अगर दोस्तों आप बेहतर रिजल्ट चाहते हो तो उसके लिए आपको एक छोटे से काम करने होंगे। वो क्या काम करने होंगे, आपको टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लेने होंगे। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना होगा। चले जाना इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में, वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी भाई को टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाने हैं। आफ्टर टॉस जो भी फर्दर अपडेट्स आएंगे वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे बात करें टेलीग्राम फैमिली को लेके आपको तकरीबन 69 के सब्सक्राइबर के आसपास देखने को मिल जाएंगे। यूट्यूब सब्सक्राइबर को लेके बात कर लेंगे तो आपको तकरीबन 80 के सब्सक्राइबर के आसपास देखने को मिल जाएगा। उसके अलावा दोस्तों अब बात करें विनिंग परसेंटेज को लेके तो यहाँ पे GLO के विनिंग चांसेस 20% के आसपास है। बात करूँ केंट को लेके तो इसके विनिंग चांसेस आपको 80% के आसपास देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करें वेन्यू को लेके तो मुकाबला होगा the C unique stadium Bristol में, जो कि इंग्लैंड में इसका वेन्यू है, ध्यान रखिएगा। अगर पिच रिपोर्ट को लेके बात कर लेंगे, बैटिंग पैराडाइज विकेट आपको देखने को मिल जाएंगे, जहां पे पेसर्स के लिए अच्छे खासे मदद होंगे। अब अगर वेदर रिपोर्ट को लेके बात कर लेंगे, ब्रोकन क्लाउड आपको देखने को मिल जाएगा, बेस्ट सुइटेड फॉर पेसर्स आपको देखने को मिलेगा। एवरेज स्कोर इन लास्ट पांच टी ट्वेंटी मैचेस बात कर लेंगे तो आपको देखने को मिल जाएगा एवरेज टोटल स्कोर 156 का, और एवरेज फर्स्ट इनिंग्स स्कोर आपको देखने को मिल जाएगा 167 का। टॉस का रोल को लेकर बात कर लेंगे, टॉस रोल इन लास्ट पांच टी ट्वेंटी मैचेस जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है आज के टाइम में, बहुत ज्यादा काम करता है। तो toss winners opt to bowl first 80% case में, मतलब 5 में से 4 दफा ऐसा हुआ है जो टीम टॉस जीता उसने पहले यहाँ पे बॉलिंग प्रीफर की है, और रिजल्ट भी दोस्तों 5 में से 4 दफा वो टीम विन की है जिसने पहले यहाँ पे बॉलिंग की है। इसका मतलब साफ तौर पे है कि टॉस जीतिए, पहले बॉलिंग कीजिए और विनिंग परसेंटेज को आप यहाँ पे बढ़ा लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे top players at this venue based on last 2 years T twenty matches में, तो आपको देखने को मिल जाएंगे जैक क्रॉली जो कि अभी खेल रहे हैं एसेस में, तो इनको लेकर हम जिक्र नहीं करेंगे। जॉर्डन कॉक्स 2 मैच में 42 का बैटिंग एवरेज है इस वेन्यू के ऊपर। एम हेमंड को लेकर बात कर लेंगे, 13 मुकाबला इक्कीस दशमलव दो का बैटिंग एवरेज है। जे ब्रेसी को लेकर बात कर लेंगे, 11 मुकाबला 16.3 का बैटिंग एवरेज है। फिर जे टेलर को लेकर बात कर लेंगे, 13 मुकाबला 15.2 का बैटिंग एवरेज है। उसके अलावा लेनिंग को लेकर बात कर लेंगे, 2 मुकाबला 13.5 का बैटिंग एवरेज है।
अब यहाँ पे मैं बात करूं विकेट में किसने कितने प्रभावित किए हुए हैं, तो डेविड पेन के ने यहाँ पे ग्यारह मुकाबला खेले हैं लास्ट के दो साल में, एक दशमलव आठ विकेट, मतलब पर मैच लगभग दो विकेट इन्होंने लिया हुआ है। फिर एम टेलर को लेकर बात कर लेंगे, पांच मैच पर मैच ऑलमोस्ट एक दशमलव दो विकेट। टॉम स्मिथ बारह मुकाबला पर मैच ऑलमोस्ट एक दशमलव एक विकेट। जी स्टीवर्ट दो मुकाबला पर मैच ऑलमोस्ट एक विकेट। जी लिंडे एक मुकाबला में इन्होंने एक विकेट लिया हुआ है। लास्ट पांच टी ट्वेंटी मैच को लेकर बात कर लेंगे, GLO loss win win loss win. Kent को लेकर बात कर लेंगे विन और उसके बाद लगातार चार लॉस। अभी जो मैच चल रहे हैं, मैं वीडियो बना रहा हूँ एक बज के अठारह मिनट रात में, वो देखने वाली बात होगी केंट का क्या होता है। उसके अलावा दोस्तों मैं आपको बता दूं, अभी कंफर्म स्क्वाड जो है ना तो केंट अनाउंस किया है इस मैच के लिए, ना ही यहाँ पे जीएलओ अनाउंस किया है। इन केस अगर कोई बड़े चेंजेस होते हैं लाइक एक्सीडेंट वगैरह खेल जाते हैं तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। ये वीडियो बन रहे हैं रात के एक बज के अठारह मिनट, ध्यान रखिएगा, आप लोग ऊपर टाइम भी देख सकते हो। पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जीएलओ का बात कर लेंगे, काफी कमजोर टीम मुझे दिख रहा है, जहां पे आपको दिख जाएंगे Wells, Hammond, Charlesworth, O'Press, J Taylor, J Bracey, Danny Lumb, Zafar Gohar, M Taylor, D Payne और टी स्मिथ। अब बात कर लेंगे यहाँ पे केंट की तरफ से आपको दिख जाएंगे टी मुयाने, उसके अलावा आपको दिख जाएंगे Dewell Drummond, J Denly, Sam Billings, Jordan Cox, J Lennings, George Linde, G Stewart, Kane Richardson, Fred Klaasen और आपको दिख जाएंगे माइकल होगन। अब अगर बात करें टीम एनालिसिस, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे आपको ओपनिंग जो है वो केंट का एवरेज दिखेगा, क्योंकि इनके पास मुयाने के अलावा एक अच्छे प्लेयर हैं जो कि हैं ड्रूमंड, बाकी मुयाने से आप बहुत ज्यादा उम्मीद नहीं कर सकते हो। जीएलओ का वीक है। मिडिल ऑर्डर यहाँ पे केंट का स्ट्रॉन्ग है, जीएलओ का एवरेज है। अगर हम बात करेंगे बैटिंग डेप्थ को लेके तो केंट का स्ट्रॉन्ग है, जीएलओ का एवरेज है। पेस बॉलिंग को लेके बात कर लेंगे, केंट वेरी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे, क्योंकि इनके पास होंगे केन रिचर्डसन, इनके पास होंगे Michael Hogan, G Stewart, team balance है पेस डिपार्टमेंट में। जीएलओ का लेके बात कर लेंगे, डेविड पेन, डैनी लैम्ब, इनका भी पेस अटैक ठीक ठाक मुझे नजर आ रहा है। स्पिन दोनों टीम का आपको एवरेज देखने को मिल जाएगा। बात करूं स्टार्टिंग ओवर को लेकर तो आपको दिख जाएंगे फ्रेड क्लासन, माइकल होगन किसके तरफ से, केंट की तरफ से, और जीएलओ की तरफ से आपको दिख जाएंगे डेविड पेन और एम टेलर। अब अगर बात करेंगे यहाँ पे डेथ ओवर्स को लेकर, केंट की तरफ से आपको दिख जाएंगे केन रिचर्डसन, माइकल होगन, यहाँ पे कभी कभार स्टीवर्ट भी आ जाते हैं। जीएलओ की तरफ से आपको दिख जाएंगे डी पेन और डी लम्ब। ध्यान रखिएगा यहाँ पे एक चीज, आज जो भी मैच खेले जा रहे हैं वहां पे ग्रांट स्टीवर्ट इंजर्ड हो गए हैं, तो क्या वो इस मैच को खेलेंगे वो अभी कंफर्म नहीं है। अगर नहीं खेलेंगे तो हम उसको जो है आगे जो कंसीडर करेंगे आफ्टर टॉस प्लेइंग इलेवन वहां से ड्रॉप कर देंगे। थ्री मार्की बैट्समैन में आपको ड्रूमंड, डेनली और विलिंग्स को लेके जाना चाहिए। थ्री मार्की बॉलर में रिचर्डसन, माइकल होगन और डी पेन आपको रखना ही चाहिए। अब दोस्तों आइए हम बात करते हैं जीएलओ केंट की जो टीम है वो लास्ट मुकाबला जो खेली है उससे पहले इसी सीजन 16 मई को दोनों टीम आमने सामने आई थी। उसमें क्या हुआ था, जीएलओ पहले बल्लेबाजी करते हुए महज बोर्ड पर लगाए थे 113 रन, जहां पे रॉयल रोलेप्सन के थे एक, सी डेंट के लाजवाब बल्लेबाज पचपन के थे, लेकिन ये भी अभी स्क्वाड में नहीं है। क्या इस मैच के लिए अवेलेबल होंगे, देखने वाली बात होंगी। हेमंड नो किए हुए थे, लास्ट मैच में इकसठ रन इन्होंने किए हुए हैं, वो भी मैं आप लोग को दिखाता हूँ। उसके अलावा ओ प्रेस किए हुए थे बारह, जेम्स ब्रेसी सात, जे टेलर एक किए हुए थे, गौहर किए थे आठ, एम टेलर बारह, पी वन विक्रम यहाँ पे नहीं खेलेंगे जीरो किए थे, टी एस में चार, डी पेन यहाँ पे किए हुए थे जीरो रन। इधर से गेंदबाजी में उस टाइम जैक लेनिंग गेंदबाजी करते थे, लेकिन अभी दोस्तों जैक लेनिंग गेंदबाजी नहीं करते हैं। वहां पे जैक लेनिंग चार ओवर का स्पेल डाले थे, वहां पे तेईस रन देके दो विकेट लिए हुए थे। माइकल होगन तीन में तेरह रन तीन विकेट, केन रिचर्डसन दो ओवर तीन गेंद छब्बीस रन दो विकेट। हमारे हमेशा से कैप्टन भी रहते हैं ये। जी स्टीवर्ट तीन ओवर बाईस रन दो विकेट, जॉर्ज लिंडे चार ओवर उनतीस रन जीरो विकेट। बात करूं बल्लेबाजी में केंट का, तो मुयाने किए थे छह रन, ड्रूमंड किए थे सत्ताईस, जोर्डनली किए थे पैंतीस, विलिंग्स छह, जॉर्डन कॉक्स किए थे अड़तीस रन। अब इधर से गेंदबाजी में टॉम स्मिथ को तीन विकेट मिला हुआ था, बाकी सारे के सारे विकेटलेस गए थे। अब आइए हम बात कर लेते हैं जीएलओ का लास्ट मैच जो खेला गया है वो कैसा जीएलओ ने प्रदर्शन किया हुआ। तो जीएलओ अपना लास्ट मुकाबला मैं नीचे आऊंगा, इसके अलावा काफी मैच खेले गए हैं। तो जीएलओ का मैं यहाँ पे आपको दिखा दूं, लास्ट मुकाबला वो खेल के आ रहे हैं। यहाँ पे थोड़ा सा आपको और ऊपर जाना पड़ेगा। ये मिडिल सेक्स के साथ लास्ट मुकाबले खेल के आ रहे हैं, जहां पे मिड को इन्होंने एक सौ उनचालीस रन पे रोका हुआ था। डीप एंड को लेकर बात कर लेंगे, चार ओवर इक्कीस रन दो विकेट, एम टेलर चार ओवर तीस रन जीरो विकेट, लंबो चार में बत्तीस रन एक विकेट, गौहर चार में तेईस रन एक विकेट, ओ प्राइस दो ओवर अठारह रन दो विकेट, टॉम स्मिथ दो ओवर तेरह रन एक विकेट। अब देखिए मैं पुराने सीजन वाले आपको स्टैट्स नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वहां पे जो टीम थी ना दोनों वो यहां से कंप्लीट डिफर थी, तो उस टीम को लेकर जिक्र करना थोड़े से मुझे लगता है कि आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन करना होगा, तो मैं उस स्टैट्स के ऊपर यहाँ पे ध्यान देने वाला नहीं हूँ। बल्लेबाजी में हेमंत किए थे थर्टी फोर रन, चार्ल्स वॉल्ट बारह, ओलिवर प्रेस छियालीस, जफर गोहर यहाँ पे बाईस बॉल में लगा दिए थे सैंतीस रन और जे टेलर किए थे दो रन। अब यहाँ पे आइए नीचे हम बात कर लेते हैं, सामने वाली जो टीम है कैंट, वो लास्ट मुकाबला खेल के आ रहे हैं किसके साथ, जो कि अभी खेला ही जा रहा है, वो खेल के आ रहे हैं नीचे। जीएलओ एक लास्ट मुकाबला खेल कर रहे हैं समरसेट के साथ भी। आइए हम लोग इसको भी एक बार ध्यान से देख लेते हैं यहाँ भी क्या हुआ था, क्योंकि आपको अगर मैं रिवीजन करने के लिए दूंगा भी तो आप उतने लेवल में रिवीजन जाके करोगे नहीं। गेंदबाजी में पेन चार में पच्चीस लुटाए थे, एम टेलर चार ओवर तैंतीस रन एक विकेट, जफर गोहर चार ओवर चौवालीस रन दो विकेट, टॉम स्मिथ दो में छत्तीस, डैनी लैम तीन में तिरपन। थोड़े बहुत बल्ले से भी जौहर दिखाना जानते हैं कौन, जफर गोहर और डी लंब। जे टेलर एक में अठारह और ओलिवर प्राइस दिए हुए थे दो ओवर अठारह रन एक विकेट। बल्लेबाजी में बात कर लेंगे, बेन वेल्स के थे दस रन, एम हेमंत के थे इकसठ रन, ओपनिंग बल्लेबाजी किए हुए थे जो कि इनका ओरिजिनल पोजीशन भी है। फिल चार्ल्सवर्थ इकतालीस के थे, इस सीजन खूब रन बटोर रहे हैं। ओलिवर प्राइस जीरो, जे टेलर ग्यारह, जेम्स ब्रेसी दो, डैनी लैम्ब तीन, जफर गोहर दो, एम टेलर चार, डी पेन सात और टैम स्मिथ सात किए थे। अगर कैंट को लेकर बात कर लेंगे, कैंट और मिडिल सेक्स का अभी मुकाबला चल ही रहा है, जहां पे कैंट पहले बल्लेबाजी करते बोर्ड पे लगाए थे दो सौ अट्ठाईस रन, टीम ने अड़तीस किए हुए थे, डीबल ड्रूमन छियासठ, जे डनली तिहत्तर, लिंडे तीन, बिलिंग्स किए हुए थे चौबीस रन।
अभी तक गेंदबाजी में फ्रेड क्लासन तीन में तीस रन एक विकेट, माइकल होगन तीन में इक्कीस रन दो विकेट, जॉर्ज लिंडे एक ओवर सात run zero wicket, Kane Richardson दो में चौबीस रन दो विकेट और यहाँ पे जैक लेनिंग डाले हैं तीन ओवर बत्तीस रन जीरो विकेट। अब ये जैक लेनिंग यहाँ पे क्यों डाले? क्योंकि यहाँ पे ग्रांट स्टीवर्ट इंजर्ड हो गए। अगर स्टीवर्ट फिट होते तो फिर आपको जैक लेनिंग का शायद इतना स्पेल देखने को नहीं मिलता। अब दोस्तों आइए हम बात कर लेते हैं यहाँ पे फैंटेसी टीम ड्रीम इलेवन का हमारा इस मैच में क्या बनने वाला है। तो हम जाएंगे फटाफट ड्रीम इलेवन के ऊपर और देखेंगे अपना फैंटेसी टीम। और ध्यान रखिएगा टीम में अगर कोई बड़ा छोटा बदलाव होता है तो मैं आपको टेलीग्राम पर उसको लेकर अपडेट जरूर कर दूंगा। तो यहाँ पे हम जाएंगे मैच के ऊपर, जाएंगे माई टीम्स के ऊपर, जो मैंने टीम बनाई उसको पहले मैं हटा लेता हूँ। विकेट के पीछे बात करेंगे, हम लेकर जाएंगे यहाँ पे सैम बिलिंग्स को। अगर केंट पहले बल्लेबाजी करता है, हो सकता है मैं एक दौड़ लगा दूं किसके ऊपर, मैं दौड़ लगा सकता हूं दोस्तों बी कॉक्स के ऊपर। हाँ, अगर ग्रांट रोलेप्सन अगर स्क्वाड में मेंशन होते हैं, साउथ अफ्रीकन स्टार डोमेस्टिक के बल्लेबाज हैं, ओपनर हैं, तो मैं उनके ऊपर भी ध्यान दे के जा सकता हूँ, जो कि जीएलओ की तरफ से आपको मे भी अगर स्क्वाड में मेंशन होते हैं तो खेलते दिख सकते हैं। बैटिंग में बात कर लेंगे, क्रॉली वगैरह तो खेलेंगे नहीं, हैरिस नहीं खेलेंगे, हम लेके जाएंगे ड्रूमन डेनली को। उसके अलावा तीसरे पिक या तो आप हेमंत के साथ जाइए या फिर आप जाइए बेन चार्ल्स वर्थ के साथ। तो मैं किसके साथ जाऊंगा उसको लेकर तो मैं फाइनल कॉल आफ्टर टॉस ही लूंगा कि पिच रिपोर्ट क्या आता है। स्टार्टिंग में गेंदबाजी को अगर स्विंग मिला तो मैं जाऊंगा चार्ल्स वर्थ के साथ, अगर स्विंग नहीं मिला तो मैं चला जाऊंगा फिर हेमंत के साथ। अभी मैं बात कर लेता हूँ ऑलराउंडर में। अगर मुझे लगा कि जैक लेनिंग अच्छे खासे स्पेल डालेंगे, मैं उनको बैक कर सकता हूँ, क्योंकि अगर ग्रांट स्टीवर्ट नहीं खेलते हैं और ये टीम एक बल्लेबाज को लेके जाता है तो आपको फिर जैक लेनिंग ठीक ठाक स्पेल डालते नजर आ सकते हैं। मैंने अभी के लिए अपने टीम में जगह दिए हुए हैं, यहाँ पे लिंडे को, जफर गौर को मैं ले सकता हूँ। देन आफ्टर बॉलिंग से बात कर लूँ, डी पेन, एम होगन, उसके अलावा टी स्टीवर्ट के खेलने के चांसेस मुझे जी स्टीवर्ट के काफ़ी कम नजर आ रहा है। मैं यहाँ पे लेके जाऊंगा केन रिचर्डसन को और इस मैच में मैं अपने टीम में एक अच्छा बदलाव कर सकता हूं जिसका नाम है फ्रेड क्लासेन। ये आपको मेरे टीम में देखने को मिल सकते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ पे सात दो अभी ले लिए, जीएलओ का दो, सात कैंट का। अब मुझे दो प्लेयर और लेने होंगे तो मैं यहाँ पे लेके जाऊंगा अपने टीम में किसको, बल्लेबाजी में एम हेमंड को। और अब अगर यहाँ पे कैंट पहले गेंदबाजी करता है तो मैं तो कैंट का एक गेंदबाज लेके चला जाऊंगा, लेकिन अगर कैंट का पहले बल्लेबाजी आता है तो मैं यहाँ पे चार्ल्स वर्थ को ट्राई करूंगा, क्योंकि मुझे फिर उस टाइम नहीं लगेगा कि ज़्यादा कैंट बल्लेबाजी में जब चेस करने जाएंगी तो बोर्ड पे टारगेट होंगी, बोर्ड पे टारगेट होंगी अप्रोक्सीमेट 130 140 के आसपास का, जो कि कैंट दो तीन विकेट खो के आराम से चेस डाउन कर लेंगी। तो मेरा जो भी फाइनल टीम प्रीव्यू है वो आपके सामने है, जहां पे आपको देखने को मिल जाएंगे Sam Billings, Charlesworth, Drummond, Denly, M Hammond, Linde, Zafar Gohar, D Payne, Hogan, Fred Klaasen और आपको दिख जाएंगे केन रिचर्डसन। अब दोस्तों कैप्टन वीसी को लेके बात करूं तो मैंने कैप्टन वीसी के ऑप्शन यहां पे आपको अच्छे खासे दे के रखे हैं।
जो डेनली, केन रिचर्डसन, ओ प्राइस, उसके अलावा लिंडे, माइकल होगन, इसमें से आप कैप्टन वीसी दे के जा सकते हो। मैंने अभी के लिए कैप्टनसी का जो भार है वो मैंने सौंपे हैं किसके ऊपर, वो मैंने दिया है केन रिचर्डसन को। वीसी मैं अभी सोच रहा हूँ किसको दूँ किसको ना दूँ, अभी के लिए मैंने जो डेनली को वीसी देना उचित समझा है। और ये मेरा फाइनल टीम है अभी सभी एप्लीकेशन पे, जहां कहीं भी आप खेलोगे सेम टीम के साथ खेल सकते हो। बात रही कुबेरा का डियो किंटो और एक्सेंस 22 का बाइसेल मल्टीबैगर पिक्स को लेके, तो अभी ये मैच जो है उन सब ऐप पे ऐड नहीं हुए हैं, जैसे ही ऐड होंगे मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट दे दूंगा। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए। और हमारा कोशिश होगा इस मैच का एक शॉर्ट ग्रैंड लीग का भी वीडियो देने का, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अगर आप इस मैच में थोड़ा सा मेहनत कर लीजिएगा तो आपके लिए जीएल आसान हो जाएगा।